हेलो एबरिवन वेलकम बैक टू माई चैनल कोगवेत रितु फ्रेंट्स आज हम बनाएंगे सूजी का ऐसा स्नैक्स कि आपको खाकर मजा ही आजाएगा सिर्फ नास्ते में ही नहीं आप बच्चों के टिफिन बॉक्स में भी ये रेस्पी दे सकते हैं बहुत दीजी है बहुत काटूरी दहीली हुई है इन दोनों को एक साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे और इनको फर्मेंट होने के लिए आदे घंटे के लिए साइड में डख करके रख देंगे इस मिस्रड को आप चाहें तो चाहें तो चार से पांच घंटे बहुत ही आराम से रख सकते हैं या तो एक दिन पहले रात में भिगा कर रख दीजे तो इसका जो फर्मेंटेशन होगा ना उससे ये नास्ता बहुत अच्छा बनेगा तो इस अप्पे की रेसिपी को बनाने के लिए मैंने इसमें स्रड को लगबग 5-6 घंटे रेस्ट पे रख दिया था जब 5-6 घंटे बाद मै अब ही हम इसमें कुछ सब दाया है करेंगे जैसे इसमें बारीक कटी हुई प्याज बारीक कटी हुई जा आप चाहें तो बिंस भी एट कर सकते हैं या फिर इसके साथ पनियरी भी एड़ कर सकते हैं तो या निकाmayın तीनों सब्गयों को मैंने डाल दिया है और इसमें अच्छे से mix कर देंगे साथी साथ बारी कटिवी धनिया की पत्ते डालेंगे और ये हलके हाथों से मिक्स कर लेंगे तो हलके ही हाथों से मिक्स करना है क्योंकि सूजी हमारी अच्छे से फर्मेंट हो चुकी है आप देख सकते हैं अब इसमें हम डालेंगे चोटे चम्मस से Baking Soda Baking Soda है इसमें तोड़ा सा पाणि डालेंगे ताकि यह रियाक्शन करें वैसे सूजी हमारी काफी अच्छी फूल चुकी है अब इसमें कुछ मसाले आइड करेंगे जैसे कि तोड़ा सा चाठ मसाला जादा नहीं थोड़ा ही डालेंगे और थोड़ा सा काला नमक फिर थोड़ा सा सफेद नमक टेस्ट के कोडिंग थोड़ा सा काली मिर्ज का पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्ज का पाउडर थोड़ा सा भूनचीरा पाउडर और थोड़ा सा पाव भाजी मसाला हो या सांबर मसाला हो इन स तो साइड में मैंने पैन डख लिया है अप्पे का ये प्री हीट के लिए मैंने पांच मिनिट पहले ही रख दिया था लोग लेम पे अब इसमें थोड़ा सा घी एट करेंगे आप चाहें तो घी की जगह पे कुकिंग ओयल भी डाल सकते हैं और सारे मिश्चरण को इसमें डा सारे करारे अप्पे बनेंगे और काफी फुले फुले बनेंगे तो देखे साइड से कितने बढ़ी अफूल रहे हैं तो इस अप्पे को बनाने के लिए ना सूजी और दही का फर्मिंट होना बहुत जरूरी है देखे अब पांच मिन पार धकन हटाकर चेक के हैं तो सारे अप्पे पक चुके हैं अब इनको हम पलट लेंगे थोड़ा सा घी डालेंगे इनके उपर और बॉल्स को पलट देंगे पलट करके जादा से जादा पांच मिनट और पकाना है इसको ठक देंगे थोड़ा सा घी और इस पे डाल देंगे और ये बन करके बिलकुल तयार है इस अप्पे की रेसिपी को सिर्फ 10 मिनट में आप बना सकते हैं, बहुत ही कम टाइम लगता है, इसको बनाने में और फटा फट बन के तयार हो जाता है, और ये अप्पे की रेसिपी काफी हेल दी है, और फटा फट बन जाने वाली रेसिपी है, तो इस रेसिपी को बच्चो नारियल ना हूँ ताजी वाली तो घर में कैसे चटनी बनाते हैं तो चलिए ये भी देख लेते हैं तो नारियल का बुरादा लिया हुआ है मैंने आपके पास सेदी ताजा नारियल है तो उसको भी ले सकते हैं साथी साथ थोड़ी सी दही एड की हुई है चार से पांच हरी मिर्च और थोड़ा सा धनिया का पत्ता इन सारी चीजों को और थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे इसमें और इनको हम मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे बस चटनी बन के तयार थोड़ा सा तड़का लगाएंगे थोड़ा सा सरसू का तेल डाले हैं अब इसमें थोड़ा सा करी लीफ एड़ करेंगे करी लीफ डालते हैं तो एकदम चटनी में एकदम पढ़ियां स्वादा आ जाता है पस इतना थोड़ा ही तड़का तयार करेंगे और ये चटनी बनके बहुत ही लाजवाब चटनी बनके तयार हो गई है तो इस चटनी को जर आप जरूर ड्राइ करिएगा और मेरे कमेंट सेक्षन में जरूर बताइएगा चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में तब तक के लिए बापाई